Hello friend, welcome to my channel. आज हम gents underwear बनाएंगे, तो उसके लिए हमने एक मीटर कपड़ा लिया है। एक मीटर कपड़े में बहुत ही आसानी से आप gents underwear आप अपने साइज के हिसाब से बना सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड, जो आपका अंडरवियर का घेरा है एक साइड से वो नापेंगे हम। तो एक साइड से मेरे अंडरवियर का घेरा है साढ़े तेरह इंच, तो यहाँ चौदह इंच की चौड़ाई नापकर हम ऐसे टिक लगाएंगे। सिलाई करने के लिए हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। तो ये देखिए, जहाँ पर हमने टिक लगाया है वहाँ से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेना है एक बराबर में। एक बराबर में कपड़े को ऐसे फोल्ड करने के बाद किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। इस तरीके से आप कोई भी साइज का अंडरवियर आराम से तैयार कर सकते हैं। छोटे साइज में, बड़े साइज में अच्छे से तैयार हो जाएगा एक मीटर कपड़े में। तो ये देखिए, ऐसे कट करने के बाद यहाँ से चौड़ाई नाप लेंगे। चौदह इंच की चौड़ाई पे हमने कपड़े को फोल्ड करके ऐसे कट किया है। अब हम यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। कपड़े को यहाँ से फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ पर दो इंच की लंबाई नाप कर टिक लगाएंगे। ये जो हम टिक लगा रहे हैं वो अंदर की तरफ डोरी में कपड़ा फोल्ड होगा। तो ये देखिए, दो इंच की लंबाई नाप कर ऐसे टिक लगाकर हम लाइन अप कर लेंगे। अब हमें अंडरवियर की लंबाई नापनी है। तो अंडरवियर की लंबाई हमारी साढ़े सोलह इंच है। साढ़े सोलह इंच की लंबाई पे हम टिक लगा लेंगे। टिक लगाने के बाद हमारा एक इंच यहाँ नीचे की साइड में कपड़ा है, तो ये कपड़ा हमारा अंडरवियर की सिलाई करते हुए अंदर की तरफ फोल्ड होगा। स्केल की सहायता से हम इसे एक बराबर में लाइन अप कर देंगे। लाइन अप करने के बाद अब हमें अंडरवियर का मोहड़ी का घेरा नापना है। मोहड़ी का जो घेरा साइज है उसका साढ़े बारह साइज है। सिलाई के साथ हम इसका साइज लेंगे तेरह, हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई करने के लिए। फिर आसन की लंबाई नापेंगे, तो आसन की लंबाई हमारी तेरह इंच है और सिलाई करने के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, तो साढ़े तेरह इंच पे हम टिक लगा लेंगे। ये देखिए, साढ़े तेरह इंच पे टिक लगाने के बाद यहाँ से हम ऐसे लाइन अप करेंगे। लाइन अप करने के बाद फ्रेंड, अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम कपड़े को यहाँ बीच में से कट करेंगे। बीच में से कपड़े को ऐसे कट करने के बाद अब ये देखिए, यहाँ नीचे के साइड में जो हमने लाइन अप किया है उस लाइन पे हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और फिर यहाँ से हमें कपड़े को कट कर लेना है। ऐसे कट कर लेना है बिल्कुल आपको भी।
इस तरीके से आप कोई भी साइज़ का अंडरवियर का कटिंग इजीली कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने दोनों साइड का अंडरवियर का कटिंग कर लिया है। अब हमें मियानी का कटिंग करना है तो उसके लिए जो हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट किया था वो कपड़ा लेंगे। उसमें से हमें चौदह इंच की लंबाई नापनी है और यहाँ से कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए, ऐसे कपड़े को कट कर लेंगे। फिर इस कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से तिरछी में कट करेंगे। कपड़े को यहाँ पर तिरछी में कट करने के बाद फिर नीचे की तरफ़ से हल्का सा एकदम तिरछी में कट करेंगे ऐसे। ये देखिए, हमने दो मियानी की कटिंग कर ली है। अब हम इस मियानी को अंडरवियर के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ज्वाइंट कैसे करना है फ्रेंड, ये हम देख लेते हैं। ये रहा हमारा अंडरवियर का कपड़ा। कपड़े में नीचे की साइड का जो मोहड़ी का भाग है, ये वाला देखिए, यहाँ से ऐसे फोल्ड करके सिलाई चला लेनी है। हम दोनों कपड़े में नीचे की साइड से ऐसे सिलाई चला लेंगे, ये देखिए। सिलाई चलाने के बाद अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। दोनों साइड के कपड़े को ओपन करना है और ये रहा हमारा मियानी। मियानी को हमें बीच में लगाना है यहाँ पर ऐसे। ये देखिए, यहाँ पर ऐसे लगाकर इसे ज्वाइंट कर लेंगे। फिर दूसरे साइड में भी मियानी के कपड़े को हम ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए, दोनों साइड के कपड़े को हमने ज्वाइंट कर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी ज्वाइंट करना है। अब हम दूसरे साइड में यहाँ पर मियानी को लगाकर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद अब हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर लगाएँगे। यहाँ पर सिलाई करने से पहले फ्रेंड, यहाँ पर हमें तीन इंच की लंबाई नाप कर टिक लगानी है। ये देखिए, तीन इंच की लंबाई पे हम टिक लगाएँगे। जहाँ पर हमने टिक लगाया है वहाँ से हमें सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। ऊपर की साइड में हमें तीन इंच का गैप छोड़ना है। ये देखिए, दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके हमने सिलाई कर ली है। अब हम इस कपड़े को ऐसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद अब यहाँ नीचे की साइड से हम सिलाई चलाएँगे। दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके यहाँ से सिलाई चला लेनी है। नीचे की साइड से आसन की सिलाई करने के बाद ये देखिए, हमने ऊपर के साइड में तीन इंच का कपड़े का गैप छोड़ा था। तो अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो ये देखिए, पहले हम यहाँ से यहाँ देख लेते हैं जो कि तीन इंच की लंबाई पे हमने टिक लगाया था। अब इन दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके हमें सिलाई करनी है। एक टिक हमने तीन इंच की लंबाई पे लगाया है और लाइन अप हमने दो इंच की लंबाई पे किया है। तो ये देखिए, दो इंच की लंबाई तक हमें ऐसे सिलाई चलानी है। बिल्कुल इसी तरीके से आप भी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद ये देखिए, हम कपड़े को ओपन करेंगे तो बीच में आपको कपड़े का ऐसा गैप बनाना है होल वाला।
दोनों साइड से हल्का हल्का कपड़े को फोल्ड करके ऐसे सिलाई चला लेंगे। हमने डोरी के लिए कपड़े के बीच में ऐसे गैप बनाया है। ये देखिए, दोनों साइड से ऐसे सिलाई चलाकर यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब जो हमने डोरी के लिए अंदर की तरफ फोल्ड करने के लिए जो लाइन को लाइन अप किया था, वहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करके ऐसे सिलाई चलानी है। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट साइज में आप इस तरीके से कोई भी अंडरवियर का कटिंग या stitching कर सकते हैं। ये देखिए, कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। हमने फोल्ड करके डोरी के लिए कपड़े की सिलाई कर ली है। अब हम धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ अंदर की तरफ से हम डोरी को डालेंगे। तो ये देखिए, हमने अंडरवियर में डोरी को डाल लिया है। अब हम इस अंडरवियर को सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा अंडरवियर बन के अच्छे से कंप्लीट हो गया है। इसका साइज कितना है ये हम आपको नाप कर बता देते हैं। अंडरवियर का साइज हमने साढ़े सोलह इंच लिया था, तो ये देखिए साढ़े सोलह इंच। सिलाई के साथ आसन की लंबाई हमने साढ़े तेरह इंच लिया था, तो सिलाई करने के बाद तेरह इंच है। इसकी चौड़ाई अट्ठाईस इंच है। तो ये देखिए फ्रेंड, लंबाई और चौड़ाई के साथ अंडरवियर तैयार हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.